प्रणाइब दोस्त नमस्कार कैसे हैं आप सब लोग उमीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे बहतरीन होंगे लाजवाब होंगे एकदम बिंदास होंगे और साथी बहुत अच्छे से आप लोग अपनी तयारी को करने का मन बना चुके होंगे क्योंकि आप लोग जानते हैं कि UP Constable का एकजाम जो है वो कैंसल हो चुका है और री एकजाम की जो डेट दी गई है वो 6 महिने के अंदर अंदर आप लोगों का री एकजाम होना है तो 6 महिने कोई बहुत बड़ा टाइम नहीं है आप लोगों को पहले बहुत चिंता थी कि जी हमें exam होने में बहुत कम समय मिला है मात्र 35-45 दिन में हम लोगों का exam हो गया हम लोग उस level की तयारी नहीं कर पाए जिस level की तयारी हम लोग करना चाहते थे तो दोस्त भगवान ने आप लोगों की सुन दी है और वो time आप लोगों को दे दिया है कि हाँ अब तेरे पास बच्चे टाइम है और तुझे जितनी तैयारी करनी है मेरे दोस्त तुझे तैयारी कर ले तो मेरे दोस्त मैं बस इतना ही कहना चाहूंगा आप लोगों से कि इस टाइम को जो है अब वेश्ट मत होने देना क्योंकि ऐसी अपोर्चनिटी लाइफ में दोबारा नहीं मिलेंगी और ये समझ के चलिए कि लाश्ट अपोर्चनिटी मिल रही है आप लोगों को एक सरकारी नोकरी पाने की तो मेरे दोस्त इन छे महीनों को बिल्कुल ऐसे ट्रीट करिए कि हम लोगों का एक्जाम जो है वो ज़्यादा दूर नहीं है और जब भी हम लोगों का एक्जाम होगा एक शानदार तैयारी के साथ हम लोग बैठ रहे होंगे उसी में आप लोगों की साहिता के लिए मैं आप लोगों के सामने हाजिर हूँ मैं ही आप लोगों को यहीं आप लोगों को मेरे दोस्त सबसे पहले chapter wise practice एट करा रहा हूँगा यह जो 30-35 class हम लोगों की मेरे साती होंगी इसमें हम लोग chapter wise चीजों को कर रहे होंगे एक बार chapters के important concept को हम लोग समझ रहे होंगे कि कौन-कौन से important concept है और फिर बाद में जो हम लोगों का time बचेगा उसमें हम लोग दबा के practice कर रहे होंगे तो कितने लोग तयार हैं कि हाँ हम लोग last तक जुड़े रहेंगे चाहे वो 5 महीने का समय हो चाहे वो 4 महीने का समय हो चाहे वो 6 महीने का समय हो हम लगातार जुड़े रहेंगे और तब तक छोड़ेंगे नहीं जब तक हमारे पास जो है वो जौब ना आ जाए कितने लोग तैयार है एक बार थमसब करेंगे कि हाँ हम लोग तैयार है बस अब आप लोग इस्टार्ट कर दीजिए और आप लोगों के साथ ही हम लोग लाश्ट तक बने रहेंगे सभी दोस्त एक बार थमसब करेंगे तो यूपी पुलिस भरती री एक्जाम का आज मैथ का प्रेक्टिस सेट आज ये प्रेक्टिस सेट आप लोगों को देखने को मिल रहा है लेकिन कल से जो है ये क्लास आप लोग खतम कर लेंगे मात्र 30 से 35 क्लास में जो है वो एक बार क्विक रिवीजन हम लोग पूरे मैथ का कर लेंगे उसके बाद जो प्रेक्टिस हम लोग करने वाले हैं वो बड़ी शांदार जांदार प्रेक्टिस दोस्त हम लोग करने वाले हैं अगर सबसे पहले मैं बात क को करा रहा हूँगा इसके बाद ठीक दस बजे आप लोगों की हिंदी की क्लास नवीन सर की देखने को आप लोगों को मिलेगी ठीक दो बजे आप लोगों की दिगविजय सर की जीके जीस की क्लास आप लोगों को देखने को मिलेगी और तीन बजे यूपी जीकी की क्लास एक बहतरीन सा practice set आप लोगों को दोस्त देखने को मिलेगा तो इस बार जो है इसका screenshot ले लीजिए और इस time पर आप लोगों को बने रहना है कोई भी time जो है कोई भी चीज पीछे के लिए नहीं छोड़नी है कोई भी चीज pending में नहीं रखनी है और जबरदस्त तरीके से आप लोगों को दोस्त पढ़ाई करनी होगी अगर मैं कुछ चीजे बच्चे आप लोगों के सामने देखूं ये जो paper आप लोगों का हुआ था UP Police Constable का 17 तारीक और 18 तारीक को 17 फरवरी और 18 फरवरी में जो आप लोगों का exam हुआ था उसमें कुछ chapters के मैंने question देखे है कि कहां क कहां से कौन कौन से questions कितने कितने questions आप लोगों से पूछे गए थे तो अगर मैं number system से बात करूँ तो 10 question जो है वो number system से दोस्त पूछे गए है चार सिफ्टों में अगर दसमलव और भीन से बात करूँ तो 4 question दसमलव भीन से पूछे गए है सल्ली करन का हर एक shift में जो है वो एक question भी है किसी shift में दो question भी आप लोगों को देखने को मिले है तो सल्ली करन के 10 question बचे आप लोगों को देखने को मिले है अगर LCM SCF की बात करूँ तो हर एक shift में एक question आप लोगों को देखने को मिला है ratio and proportion का हर एक shift में question देखने को मिला है partnership से हर एक shift में question देखने को मिला है थोड़ा सा बात करूं परसंटेज से किसी सिफ्ट में दो कुश्चन देखने को मिले हैं किसी सिफ्ट में मेरे दोस्त एक कुश्चन देखने को मिला है प्रॉफिट लॉस से एक कुश्चन हर एक कुश्चन हर एक कुश्चन हर एक सिफ्ट में कुश्चन आप लोगों को द से 20 कुश्यन देखने को मिले हैं ठीक है भाई बहुत बढ़िया बहुत शांदार तो आज हम लोग जो स्टार्ट करने जा रहे हैं सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि मेरे दोस्त हम लोग चैप्टर वाइस चीजों को पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे कुछ चीजे आप लोगों को बता देता हूं अगले 30-35 दिन हम लोगों का क्या टार्गेट रहने वाला है कि हम लोग चैप्टर वाइस चीजे पढ़ेंगे और हर एक चैप्टर को हम लोग दो दिन का समय दे रहे होंगे दो दिन में हम लोग पूरी चीजों को निप्टा देंगे और य ये सारी चीज जो है वो हमारी 35 किलास में बच्चे खतम हो रही होंगी यानि मैं कह सकता हूँ कि 35 किलास में क्विक रिवीजन आप लोगों का हो जाएगा और क्विक रिवीजन एक तरीके से समझाने का काम भी मैं आप लोगों को कर रहा हूँगा और इसके बाद जो है वो ड आसान पेपर आसान ही चीज़े हम लोग कर रहे होंगे कोई पेपर में आप लोगों को ज्यादा बड़ा चेंज देखने को नहीं मिलेगा दूसरी बात बचे अब एक बात की गांठ बांध लेना की पेपर 6 महीने के अंदर ही होगा और बिल्कुल सही तरीके से आप लोगों क पेपर होगा अब कोई गुंजाइस नहीं है किधर से किधर भी की बाद में देख लेंगे और दो महीने बाद पढ़ लेंगे डेट आजाएगी तब पढ़ लेंगे वो अपने आपको केवल सैटिस्वाई आप लोग कर रहे होंगे बागी उससे रिजल्ट आप लोगों को कुश्चन का वेटेज काफी था बचे तोटल दस कुश्चन पूछे गए हैं आज भी ये चैप्टर चलेगा कल भी ये चैप्टर चलेगा परसों जो है हम लोग SCF-LCM को दोस्त इस्टार्ट कर रहे होंगे तो अगर मैं बात करूं नंबर सिस्टम के पहले कुश्चन की ब ठीक है बताईए निमिलिकित में से कौनसी एक एपरी में संख्या है इर्रेशनल लंबर कौनसी है मेरे दोस्त जेल वार्डर घुरसवार फायरमेन 19 दिसंबर 2020 में आप लोगों से पूछा गया है सबसे पहले आप लोग ये बताईए क्या बारे का एक्जेक्ट वर्गमूल आप लोगों को पता है नहीं पता जिसका एक्जेक्ट वर्गमूल नहीं पता देखो ध्यान से सुनो अगर मैं यहां से चीजों को देखू तो क्या इसको ऐसे लिख सकते हैं बारा बटे तीन लिख सकते हैं बई दोनों ही चीजे वर्गमूल के अंदर हैं तो दोनों के रहे हो जाएगा और चार का वर्गमूल बहुत अच्छे से जानते हैं दो होता है तो ये परी में संख्या हो जाएगी ए परी में नहीं होगी दूसरा अगर मैं यहां से देखता हूँ मेरे दोस्त तो चार का वर्गमूल कितना होता है दो होता है और पच्चिस का वर्गमूल की बात करता हूँ तो क्या मैं इसे लिख सकता हूँ 20 बटे 4 लिख सकता हूँ आप कहेंगे जि बिलकुल लिख सकते हो अगर मैं आपसे 5 का वर्गमूल पूछू तो आप कहेंगे exact वर्गमूल नहीं होगा और जिस भी संख्या का exact वर्गमूल नहीं होता वही क्या कहलाती है वही एपरी में संख्या कहलाती है, ठीक है, अगर यहाँ पे देखते हैं मेरे दोस्त, तो यहाँ पे बात को समझिएगा, क्या आप इसे 63 बटे 28 लिख सकते हैं, तो आप कहेंगे बिल्कुल लिख सकते हैं, 7 नाम 63 होता है, 7 चोक 28 होता है, 9 का वर्गमूल 3 होगा, 4 का वर्ग कुछन, उत्तर परदेश कॉंस्टेबल 15 दिसंबर 2013 का कुछन आप लोगों से पूछा गया है, कुछन ने कहा है, दिये गए विकल्पों में से परी में संख्या चुनिए, बचे अब शायद आप लोग परी में संख्या इसली बता पाएंगे, हर एक बच्चा बता पाएग से सुरुआत करिए, जो मैंने आपको बता दिया, वही चीज चलेगी सिक्वेंस में, और उसी तरीके से हम लोग जो है कर रहे होंगे, ठीक है, अब देखिए सबसे पहले परी में संख्या चुनिए, तो ई क्या परी में संख्या है, आप कहेंगे बिलकुल नहीं है, पाई क मान जो होता है, वो परी में संख्या होती है, सबसे पहले आप लोगों को परी में संख्या के बारे में पता होनी चाहिए, परी में संख्या पी अपोन क्यों के फॉर्म में होती है, और क्यों जो होता है, उसमें डिनोमनेटर पार्ट वो कभी भी जीरो के बराबर नहीं होन चाहिए और P और Q दोनो पूर्णांक हूने चाहिए अगर ये तीनों कंडिशन फुल्फिल हो रही है तो दी गई संख्या मेरी परी में संख्या होगी और अगर इन में से एक भी condition सेटिस्फाई नहीं हुई तो दी गई संख्या मेरी परी में संख्या नहीं होगी बचे ई जो है वो पूर्णांक नहीं होता तो इसकी ये कंडिसन सैटिस्फाई नहीं है तो ये तो परी में नहीं होगा पाई जो है वो पूर्णांक नहीं होता तो ये भी मेरी नहीं है अगर मैं रूट D इस question का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा ठीक है भाई तो हाँ आप लोगों को परी में आप लोगों को पता चल चुकी है कैसे पहचान करनी है अब अगला जो point है आप लोगों के सामने IKAI के अंक का question है ये question आप से 17 फरवरी में आप से पूछा था second shift में ये जो भी आप लोगों का exam हुआ है उसमें second shift में बचे ये question आप लोगों से पूछा गया है क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब आप लोगों को बताया गया होगा कि अगर आप लोगों को 4 या 9 IKAI के अंक पे देखने को मिलता है तो आपको sum या विसम देखना है देखो ध्यान से अगर मेरे दोस्त 9 की पावर आप लोगों को sum दी हुई है तो आप लोग जानते हैं इसमें unit digit 1 आता है और 9 की पावर अगर आप लोगों को विसम दी हुई है तो आप लोग जानते हैं इसमें यूने डिजट जो है वो 9 आता है क्या ये बात किलियर है अगर यहाँ पे देखू तो मेरे दोस्त यहाँ पे इकाई का अंक 9 है 9 की पावर क्या दी हुई है विसम दी हुई है और विसम के पावर जब सम होती है तो यूने डिजट 6 आता है और 4 की पावर विसम होती है तो यूने डिजट 4 आता है ठीक उसी तरह अगर मैं आप लोगों से पूछूँ भाई साब कि 1,5,6,0 यूने डिजट दी हुई है तो इनका यूने डिजट क्या होगा तो पावर का कोई फर्क नहीं पड़ता अगर यूने डिजट पर एक है तो अंसर में भी एक आएगा यूने डिजट पर पाँच है तो अंसर में भी पाँच आएगा यूने डिजट पर छे है तो अंसर में भी छे आएगा और यूने डिजट पर जीरो है तो अंसर में भी 0 आएगा बाकी अगर मैं आप लोगों से ये कहूं कि इकाई के अंक पे कहीं आप लोगों को 2, 3, 7, 8 दिखाई देता है तो क्या करेंगे आप कहेंगे जी पावर को 4 से डिवाइड करेंगे और पावर को 4 से डिवाइड करने के बाद जो सेसफल बचेगा उसे इकाई के अंक पे लगा देंगे वही हम लोगों का जवाब हो जाएगा ठीक है भाई तो ये पूरा का पूरा यूनेड इजट मैं आप लोगों को रिकॉल करा चुका हूँ मुझे नहीं लगता कि अब आप लोगों को हाँ मुझे नहीं लगता कि अब आप लोगों को मेरे दोस्त कोई दिक्कत आने वाली है ठीक है भाई आगे बढ़ें चली अगला कुश्चन यूनेड इजट का समझू तो मेरे दोस्त इसका मुझे जवाब बताईए क्या होगा इस कुश्चन का बिल्कुल सही जवाब क्या हो जाएगा मेरे साथ ही इस कुश्चन का बिल्कुल सही जवाब आप कहेंगे जब भी चीजे गुणा में लिखी हो तो इकाई के अंक की गुणा इकाई के अंक में कर लो 8 दूनी 16 को 6 हो जाएगा, फिर 6 की गुणा 9 में करेंगे, 9 जी Squad 54 को 4 हो जाएगा। फिर 4 की गुणा 4 में करेंगे, 4 चौक 16 को 6 हो जाएगा। तो इकाई का अंक क्या आजाएगा? तो आप कहेंगे इकाई का अंक मेरे दोस्त 6 आजाएगा। ठीक है आसान सा question था question number 5 आप लोगों के सामने है question number 5 आप लोगों के सामने है फटा-फट मुझे बताईए क्या होगा इस question का बिलकुल सही जवाब आरपी एफ के लिए ये practice set ले सकते हैं भाई साब math आरपी एफ में भी unit desert आता है आप लोग ये जानते हैं यहां सारी चीज़े recall हो जाएंगी अगर unit desert पर 5 है तो उसकी power कुछ भी हो फरक नहीं पड़ता 5 ही आएगा अगर इकाई के अंक पर 6 मौझूद है तो power का कोई फरक नहीं पड़ता इकाई के अंक पर 6 है तो अंसर में भी 6 आएगा और इकाई के अंक पर अगर एक मौझूद है तो अंसर में भी एक ही आएगा ठीक है अगर मैं यहां से देखू तो मेरे दोस्त इकाई का अंक कितना आ जाएगा छे पंजे 30 पीछे 0 आ चुका है option number A इस question का बिलकुल सही जवाब हो जाएगा अब आप यह मत सोचना जी इतने आसान आसान question आते हैं बिलकुल आते हैं भाई साब इतने आसान आसान question 2023 में 17 फरवरी और 18 फरवरी को हुए exam का analysis करोगे तो बहुत आसान आप लोगों को math दिखाई पड़ेगा ऐसा नहीं है हम अच्छे question नहीं करेंगे हम अच्छे भी question करेंगे लेकिन हम जो चीजे पढ़ेंगे उस हिसाब से पढ़ेंगे जिस हिसाब से paper 17 18 में बना था मेरे दोस्त थोड़ा सा level हम लोग बढ़ा रहे होंगे बस पड़ पड़ बताईए भाई क्या होगा इस question का बिलकुल सही जवाब देखिए उसने कहा है कौन सी एभज्य संख्या नहीं है सबसे पहले आप लोगों को पता होनी चाहिए मेरे साथी की एभज्य संख्या या प्राइम नंबर होते क्या है एभज्य संख्या वो संख्या होती है जो किसी से कट नहीं होती या तो वो एक से डिवाइड होती है या केवल अपने आप से डिवाइड होती है अन्य कोई संख्या उन संख्या को नहीं काट सकती उन सभी संख्याओं को एभज्य संख्या कहा जाता है यानि हम दूसरी अगर definition की बात करें तो definition ये कहती है कि एभज्य संख्या मेरी वो संख्या है जिसके केवल और केवल दो factor या केवल और केवल दो गुननखंड होते हैं यानि या तो वो एक से कटेगी या अपने आप से कटेगी अन्य किसी संख्या से वो नहीं कटेगी उसे हम लोग एभज्य संख्या कहते हैं अगर मेरे दोस्त मैं इसमें बात करूँ तो 1001 को काटने वाली दुनिया भर की संख्याएं हैं यानि की अगर मुझे किलियरली दिखाई दे रहा है कि 1001 जो है वो मेरा अन्य संख्या उसे भी कट जाता है तो ये कैसे अभज्य हो सकती है तो मेरे दोस्त ये ही हो संख्या है जो अभज्य संख्या नहीं है अब मुझे पहचान कैसे होगी चलो यहां तो एक जानी पहचानी संख्या मेरे सामने आ गई एक हजार एक लेकिन अगर कोई जानी पहचानी संख्या मेरे सामने नहीं आई तो मुझे पहचान कैसे होगी मुझे पहचान कैसे करनी होगी कि ये भज्य है या ये भज्य संख्या है तो अगला कुश्चन जो है अगला कुश्चन वही है कैसे पहचान हम लोग कर रहे होंगे बचा इस कुश्चन को थोड़ा सा देखिएगा पहचान करने के लिए डिविजिविल्टी रूल आप लोगों को अच्छे से पता होना चाहिए विवाजिता का नियम आप लोगों को अच्छे से पता होना चाहिए अब द्यान से सुनिएगा कुश्चन ने कहा है निमलिकित में से कौन सा विकल्प जो है वो भज्य संख्या नहीं है यानि एभज्य के बारे में मुझे बताईए कितना होता है तो आप कहेंगे 144 होता है एक सो चवालिस का वर्गमूल मुझे बताईए कितना होगा आप कहेंगे 12 होगा आगे बढ़िये 433 से अगला वर्गमूल कितना होता है तो आप कहेंगे 441 होता है और 441 का वर्गमूल 21 होता है 533 से अगला वर्गमूल 560 होता है 560 बच्चे किसका वर्गमूल होता है तो आप कहेंगे 24 का होता है और 833 से अगला वर्गमूल 841 होता है और 841 से 841 का वर्गमूल 29 होता है क्या ये बात आपके समझ में आ गई जिस भी संख्या का आप से कहा जाए कि पहचान करिए ये भज्य संख्या है या एभज्य संख्या है जश्ट उससे अगला वर्गमूल आप लोग निकाल दीजिए कि उससे अगला वर्गमूल किसका होगा अब ये आपने बारा लिख दी बारा से छोटी सारी एभज्य संख्याई लिख दीजिए आप ये कहेंगे जी method बड़ा है बेटा इसका method बड़ा ही होता है जब आपने हाँ आप ध्यान से सुनिए जब आप 2 से इसको divide करेंगे तो 2 से divide नहीं होगा मेरे साथ ही तीन से divide करेंगे तो 3 और 3, 6 और 1, 7 तीन से divide नहीं होगा पांस से divide करेंगे तो 5 से भी divide नहीं होगा क्योंकि 0 और 5 नहीं है साथ से डिवाइड करेंगे तो साथ एकम साथ छे बचेगा साथ नाम तड़े सट साथ से तो डिवाइड हो जाएगा ये मेरा एभज्य संख्या नहीं है ठीक है ठीक 21 से छोटी एभज्य संख्या लिकिए बिटा 11 हो गई 13 हो गई 17 हो गई 19 हो गई ये सारी 21 से छोटी एभज् 11 से काटी है 11 तीया 33 दस बचेंगे नहीं कटेगा 13 दूनी 26 तीया 49 चार बचेंगे नहीं कटेगा 17 दूनी 34 होता है 9 बचेंगा नहीं कटेगा 19 दूनी 38 होता है 5 बचेंगा नहीं कटेगा मतलब ये किसी से भी नहीं कट रहा है तो मेरे दोस्त यही मेरी एभज्य संख्या हो ज तो मेरे दोस्त आप लोगों को दिमाग में एक चीज बैठानी है जिस भी संख्या का हमें निकालना है कि ये भज्य संख्या होगी या ये एभज्य संख्या होगी उससे अगला वर्गमूल हम लोग निकाल लेंगे और उस वर्गमूल से चोटी सारी एभज्य संख्याओं से एक बार चेक कर लेंगे कि क्या वो संख्या विभाजित होती है या नहीं अगर उनमें से किसी एक से भी विभाजित हुई तो वो मेरी भज्य संख्या कहलाएगी और अगर किसी से भी विभाजित नहीं हुई तो वो मेरी भज्य संख्या कहलाएगी ठीक है तो मेरे दोस्त क्य हो जाएगा इस question का बिलकुल सही जवाब option number B इस question का साथी बिलकुल सही जवाब हो जाएगा ठीक है बहुत सारे लोग आपके सामने आएंगे बहुत सारे लोग आपको रास्ते में मिलेंगे बहुत सारे लोग library में मिलेंगे बहुत कुछ कहते हुए मिलेंगे लेकिन आपको अपने दिमाग से काम लेना है मेरे दोस्त दिमाग से काम लेना है 48 लाख बच्चों ने मतलब पेपर दिया था 48 लाख में 60,000 लोगों का सेलेक्शन होना है कॉम्पुटीशन अच्छा खासा है मेरिट अच्छी खासी जाएगी पढ़ाई अच्छी खासी करनी होगी और अब जो है वो असली कॉम्पुटीशन आपके सामने निकल के आएगा जहां टाइम भी आपको मिला है हर एक चीज आप लोगों को मिली है तो पेपर का लेवल भी अच्छा खासा होगा पढ़ना भी अच्छे से होगा नहीं भी आता है पेपर का लेवल तो भी अच्छे से पढ़के चलना होगा अगर बाइचांस लेवल आ गया तो मुझे क्या कर मुआ फिर मैं तो उस सोच के साथ बच्चे आप लोगों को पढ़ना होगा बाकि आप लोगों की मर्जी है आप अपनी मर्जी के स्वेम मालिक है आप लोगों पर कोई किसी का मलब ये नहीं है कि हम लोग आप पर कुछ थोपेंगे आपको खुद अपने end पर decision लेना है ठीक है भाई चलिए पड़ पड़ मुझे इसका जवाब दीजिए तीन अंकों की सबसे चोटी अभज्य भाई साब देखना कहां पूछा है कहां पूछा है यूपी पुलिस असिस्टेंट ओपरेटर का एक्जाम हुआ था अभी 4 फरवरी 2014 में मतलब मैं कह रहा हूँ कि एक महीने पहले एक्जाम हुआ था उसमें आप लोगों से पूछ लिया तीन अंकों की सबसे चोटी अभज्य संख्या कौन सी है तो पहले इसके बारे में सारा कुछ बता दू कि सबसे चोटी अभज्य संख्या दो है दो अंकों की सबसे चोटी एभज्य संख्या ग्यारा है दो अंकों की सबसे बड़ी एभज्य संख्या सत्तान में है तीन अंकों की सबसे चोटी एभज्य संख्या एक सो एक है तीन अंकों की सबसे बड़ी एभज्य संख्या नो सो सत्तान में है तो ये पाँच चीजों को आप लोग याद रखेंगे बिटा सबसे चोटी एभज्य संख्या दो दो अंकों की सबसे चोटी एभज्य संख्या ग्यारा दो अंकों की सबसे बड़ी एभज्य संख्या सतान में तीन अंकों की सबसे चोटी एभज्य संख्या 101 तीन अंकों की सबसे बड़ी अभज्य संख्या 170 में और एक से लेके 100 तक की कितनी अभज्य संख्या होती है तो ये भी याद रखेंगे वो 25 होती है ठीक है भाई तो question ने का है सबसे चोटी अभज्य संख्या 3 अंकों की कौनसी होगी तो आपका जवाब होगा 101 हो जाएगी है संख्या कितनी होगी क्या आप लोग जानते हैं कि 2 और 5 के multiplication से हमेशा 0 बनती है आप कहिंगे जे बिल्कुल जानते हैं देखिए मेरी बात को समझेगा हाँ अगर मैं आप लोगों से ये कहूं कि जो संख्या में हम इनके pair देख लेंगे हम इनके जोड़े देख लेंगे जो यानि हमें दिये गए expression के अंदर केवल 2 और 5 की संख्या को देखना होता है जो संख्या में कम होगा number of zeros भी मेरे दोस्त उतनी ही बन रही होंगे जब भी आप लोगों को लगातार संख्याएं देखने को मिलें आप देख रहे होंगे ये संख्या एक से लेके कहां तक लिखी हुई है एक से लेके 163 तक संख्याएं लिखी हुई है तो मेरे दोस्त जब भी संख्याएं एक से सुरू होके लगातार संख्याएं लिखी हों तो उसे हम लोग factorial कहते हैं उसे हम लोग किरम गुणित कहते हैं यानि मैं कह सकता हूँ कि ये जो expression आप लोगों के सामने लिखा हुआ है 163 factorial आप लोगों के सामने लिखा हुआ है और जब भी factorial के अंदर number of zeros निकालनी हो तो दोस्त हम उसे 5 से divide करते हैं 5 की संख्या निकालने के लिए 5 तिया 15 होगा 1 बचेगा 5 दूनी 10 हो जाएगा क्या ये 32 बार कटेगा अब ये जो divide होके आया है फिर इसको 5 से divide तो आप कहेंगे 5 जंग 30 हो जाएगा अब ये जो divide होके आया है फिर इसको 5 से divide करेंगे आप कहेंगे जी एक बार कटेगा कुछ बच्चों के दिमाग में आएगा कुछ बच्चों के दिमाग में आएगा जी इसमें remainder कहां जाएगा सेसपल कहां जाएगा भाड में जाए से पूरी बार कट रहा है ठीक है भाई अगर मैं इन सब की काउंटिंग कर देता हूं 32 और 36 और 1 कितना हो जाएगा तो आप कहेंगे 49 0 इसके अंदर आ जाएगी मेरे दोस्त number of 0s की संख्या क्या हो जाएगी तो आप कहेंगे 49 आज के बाद एक question दिमाग में set कर लेंगे अगर ल तक कि वो divide होना बंद ना हो जाए ठीक है भाई चलिए बहुत शानदार next question एक और question है बिटा number of 0s का इसका answer मुझे बताईए फटाफट क्या होगा फटाफट बताएंगे इसका answer क्या हो जाएगा question ने कहा है 5 गुणा 10 गुणा 15 है गुणा 20 गुणा 25 गुणा 265 तक आप लोगों को दिया हुआ है क्या कोई ऐसा युद्धा है जो इसके अंदर number of 0s मुझे बता पाए थोड़ा सा थोड़ा सा tricky question आप लोगों के सामने है बचे आप लोग देख रहे हुँगे कि हर पद के अंदर आप लोगों को 5 कॉमन नजर आएगा हर पद के अंदर आप लोगों को 5 कॉमन नजर आएगा तो अगर मैं हर पद के अंदर से 5 कॉमन लेना चाहता हूँ तो मुझे 5 कितनी बार common लेना होगा ये पहला पद है जब इसको डिवाइड करता हूँ दो आता है ये दूसरा पद है जब इसको डिवाइड करूँगा ये तीन आता है तो ये तीसरा पद है जब इसको डिवाइड करूँगा 5 से तो ये 4 आता है ये 4 पद है जब मैं इसको पांच से डिवाइड करूँगा तो यह तड़िपन बार डिवाइड होगा यानि यह तड़िपन वा पद है इसका मतलब मुझे हर पद के अंदर से पांच कोमन लेना है तो क्या मैं पांच तड़िपन बार कोमन ले रहा होगा अगर पांच को तड़िपन बार कोमन ले दूँगा तो यहां पाँच कोमन आया तो एक बचा यहां से पाँच कोमन आया तो दो बचा यहां से पाँच कोमन आया तो तीन बचा और यहां से पाँच कोमन आया तो चार बचा और यहां से पाँच कोमन आयेगा तो यहां तड़िपन बचेगा क्या कोई दिक्कत अब मेरे दोस्त इसे side में छोड़ दीजिए इस पर थोड़ी देर अपनी निगाहों को मत टेकिए आप लोग इस पर अपनी निगाहें जमाईए क्या ये आपके सामने लगातार संख्याएं लिखी हुई है क्या मैं इन वाली संख्याओं को 30 का factorial लिख सकता हूँ आप कहेंगे बिल्कुल लिख सकते हैं क्या number of zeros जो बनती है वो दो और 5 की counting से बनती है आप कहोगे जी 5 की counting कर लो 5 की counting कितनी आएगी तो आपने कटा 5 से कटा 10 बार हो गया फिर 10 को 5 से कटा मेरे दोस्त तो आपने कहा दो बार यहां कट गया तो क्या total बारे बार पांच आएगा आएगा या नहीं तड़ेपन बार पांच यहां है बारे बार पांच यहां है क्या total 65 बार पांच आ रहा है पांच जो आ रहा है वो 65 बार आ रहा है तड़ेपन बार तो यहां है और बारे बार यहां है total तड़ेपन और बारे क्या 65 बार पांच आ रहा है आपके दिमाग में एक कीड़े ने जनम लिया आपके दिमाग ने एक चीज सुची कि अगर 65 बार जो है वो 5 आ रहा है तो एक बार 2 की संख्या और देख लो क्या वो कमबार तो नहीं आ रहा आप क्या करिये आप क्या करिये तड़ेपन को 2 से डिवाइड करिये जब 2 की संख्या निकाल ली हो तो 2 से डिवाइड करिये जब 5 की संख्या निकाल ली हो तो 5 से डिवाइड करिये आपने इसे काटा 2 दुनी 4 दो 6 का बार है फिर आपने 26 को 2 से काटा तो आपने कहा जी 13 बार कटेगा फिर आपने 23 को 2 से काटा तो आपने कहा जी 6 बार कटेगा फिर आपने 26 को 2 से काटा तो आपने कहा जी 3 ब और 6.45 और 3.48 और 1 क्या हो जाएगा उड़नचास हो जाएगा भाई साब खेला हो गया खेला हो गया मामला भी पलट गया मेरे दोस्त अगर मैं 5 की संख्या देखू तो 65 बार 5 है लेकिन 2 जो है वो केवल और केवल उड़नचास बार मुझूद है और मैं बता के आप लोगों क कम होगा number of zeros भी उतनी ही होंगी तो गलती से भी इसका answer 65 मत दे देना इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो उड़ंचास हो जाएगा बताइए भाई क्या होगा इसका आया सब के समझ में आया क्या सब के समझ में बेटा इसको पास से डिवाइड नहीं करेंगे क्योंकि यह लगातार संख्याई नहीं आपके पास इसे factorial में नहीं लिखेंगे पहले थोड़ा सा हमें लगाना होगा हिसाब किताब अब आप लोग थोड़ा सा ध्यान से समझ लीजिए पहला कुश्चन ऐसा आया है जो आपको बच्चा सोचने पर मजबूर कर सकता है पहला कुश्चन ऐसा आया है ध्यान से सुनिए आपके सामने ये एक expression दिया हुआ था आपसे कहा है आपसे कहा है number of zeros निकालनी है जानते हैं जो संख्या में कम होगा चाहे वो दो कम हो चाहे वो पांच कम हो जो संख्या में कम होगा number of zeros उतनी ही बनेंगी अब ध्यान से सुनिए आपने देखा कि हर संख्या में 5 आ रहा है पांच से सारी संख्या डिवाइड हो रही है तो आप पहले सब से पहले सोचिए कि मुझे पांच कॉमल लेना है जब पांच कॉमल लेने की बाताधी है तो अब आपको ये पता होने चाहिए कि ये total कितनी term लखी हुई है तो आपने देखा 5 से डिवाइड करता हूँ ये पहल पद आएगा क्या इसके अंदर टोटल 53 पद दिये हुए हैं हर पद के अंदर से पांच कोमन होगा तो पांच 53 बार कोमन लेना होगा जब आप हर पद के अंदर से पांच कोमन ले चुके हो तो यहाँ एक बचेगा जब पांच कोमन ले चुके हो तो यहाँ दो बचेगा जब आपने क्या कहा आपने पांच से डिवाइड करा तो दस आ गया दस को पांच से डिवाइड करा तो दो आ गया यानि पांच की संख्या बारे आ गए यहां पांच की संख्या बारे हैं यहां तड़िपन है दोनों जगा पांच की संख्या जोड़ोगे तो पांच की संख्या प जब पांच के संख्या निकालनी हो तो पांच से डिवाइड करना है आपने दो से डिवाइड किया और तब तक डिवाइड किया जब तक डिवाइड होता है तो टोटल उड़न चास बार दो निकल के आया भाई साब गजब का केस हो गया पांच जो है वो 65 बार आ रहा है और तो जो है वो उड़न्चास बार आ रहा है, तो मेरे साथी उड़न्चास ही जीरो हो जाएंगी, स्क्रीन सोट ले लो, फटाफट बहुत बढ़िया कुश्चन है, एक फोल्डर आज ही बना लो, एक फोल्डर आज ही बना लो, इम्पोडेंट कुश्चन के नाम से, उसमें ये मौजूद होना चाहिए आपके, उसमें ये कुश्चन मेरे दोस्त मौजूद होना चाहिए, ठीक है, चलिए, नेक्स्ट कुश्चन, कुश्चन नंबर ग्यारा, इसमें तो आप लोग बता देंगे, बाइसाब जब भी फैक्टोरियल का कुश्चन दिखाई दे, तो आप लोग 5 से डिवाइड करेंगे, और आंसर फटा फटा निकालेंगे, आपने कहा जी, 475 को 5 से डिवाइड कर दो, 475 को 5 से डिवाइड कर दो, 5 नाम 45 होता है, 2 बचे का 5 पंजे 25, पिच्चाण में को 5 से डिवाइड कर दो, 19 बार कटेगा, 19 को 5 से डिवाइड कर दो, 5 तिया 15 बार कटेगा, भाइसाब अब नहीं कटेगा, तो यही तो नमबर ओफ जीरोज होंगी, तो आप ध्यान से समझे, 9 और 5, 14, 3, 17 को 7, थांसिल 1, 9 और 1, 10 और 1, 11, तो 117 नमबर ओफ जीरोज हो जाएंगी, बिटा जब कॉमन लेने की बात आती है, गुणा में हैं, इसलिए 5 को 58 बार कॉमन ले रहे हैं, अगर पिलस में होता तो, एक ही 5 कॉमन लेने से, हर जगा से कॉमन आ जाता, ठीक है, लोगों को 17-18 फरवरी की सिफ्ट 1 में कॉश्चन देखने को मिला है, फेक्टर कॉश्चन आपके सामने है, फेक्टर पे एक बार हम लोग बात कर लेते हैं, कि फेक्टर का क्या लेना देना है, बिटा, है न, जल्दी से बताईए क्या होगा, इस कॉश्चन का बिल्कुल सही जबा, कॉश्चन ने कहा है, संख्या 323 में है, वो एभाज्य गुननखंड की संख्या आपसे पूछ रहा है, तो सबसे पहले ये देखिए कि 323 कटता किस से है, तो आपने कहा 3 से तो नहीं कटेगा, 3, 2, 5, 3, 8, 7 से कटेगा क्या, 7, 4, 28, कितना बचेगा, 4 बचेगा, नहीं कटेगा, 11 से कटेगा, नहीं कटेगा, 13 से कट रहा है, 13, 2, 26, बचेगा, नहीं कटेगा, 17 से, 17, 1, 17 होता है, 15, 17 से कट रहा है, यानि जब आपने इसे 17 से कटा, जब आपने इसे 17 से काटा तो 17 एकम 17, 17, 17, 153 हो गया दूसरा फिर आपने इस 19 से काटा तो 19 से कम 19 हो गया यानि कि अगर 323 के मैं फैक्टर आपसे पूसता हूँ तो 17 गुड़ा 19 लिख सकता हूँ क्या तो आप कहेंगे बिल्कुल लिख सकते हैं तो बेटा इसके कितने एभज्य गुननखंड हो गए ये भी एभज्य है ये दोनों किसी से डिवाइड थोड़ी न होते हैं तो बहिया 323 के दो एभज्य गुननखंड हो जाएंगे 323 के दो एभज्य गुननखंड हो जाएंगे एभज्य संख्या वो संख्या होती है जो बेटा किसी से निकटती जो एक से आपने आप से कटती है तो सत्रे भी ऐसी ही संख्या है और उन्निस भी ऐसी ही संख्या है तो आप से पूछे 323 के क्या है टोटल एभज्य गुननखंड कितने है तो आपका जवाब होगा दो एभाज्य गुननखंडों, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया, बहुत शांदर, next question, अच्छे जब इसमें बता ही दिये हैं, तो भाईया इसके अंदर और बता दो, factor जब चालू ही हो गया है, आपने एभाज्य गुननखंडों की संख्या पता इसके detail में समझना, पूरा का पूरा factor जो है, इस question के अंदर निचोड कर दूँगा, है न, ध्यान से समझना, मैंने कहा 6480 आप लोगों को दिया हुआ है, आप सबसे पहले इसके factor करने स्टार्ट करिए, दो से काटेंगे 2, 3, 6, 2, 2, 4, 2, 4, 8, 0 आएगा, दो से काटा तो 1620 बार कट गया, है न, दो से काटा तो 810 बार कट गया, दो से काटा तो 405 बार कट गया, अब दो से नहीं कटेगा, तीन से काटीए, तीन एक बचेगा, तीन तीया नो, एक बचेगा, तीन पंजे 15 हो गया, तीन से काटा तीन चोक बार है, तीन पंजे 15 हो जाएगा, तीन से क पांच बार कटेगा और पांच से काटोगे एक बार कटेगा क्या ऐसे ही फेक्टर करोगे अगर मैं आपसे पूछू भहिया दो कितनी बार आया है तो आप कहिंगे दो जो है वो चार बार आया है अगर मैं आपसे पूछू तीन कितनी बार आया है तो आप कहिंगे तीन जो है के बारे में पूछा था आगे वो आपसे कुल गुननखंड भी पूछ सकता है आगे वो आपसे सम गुननखंड भी पूछ सकता है आगे वो आपसे विसम गुननखंड भी पूछ सकता है अगर वो आपसे इस expression के अंदर total गुननखंडों की संख्या पूछता है भाई साब कुल गुननखंड कितने होंगे तो आप क्या करना सब की पावर में एक एक बढ़ा देना एक बढ़ाया पाँच आ गया एक बढ़ाया पाँच आ गया और एक बढ़ाया दो आ गया यानि इसके अंदर टोटल गुननखंड जो होंगे वो 50 होंगे तोटल गुननखंड जो होंगे वो 50 होंगे दूसरा वो आपसे पूछ सकता है भाई साब सम गुननखंड कितने होंगे यानि की E1 फैक्टर कितने होंगे अब E1 कैसे निकाले जब सम गुननखंड की बात करता है तो सम संख्या ये है इसकी पावर में कोई बढ़ोत्री मत करना सम पूछ रहा है तो सम की पावर में कोई बढ़ोत्री मत करना सब की पावर में एक एक बढ़ा देना और बाकी सब की पावर में एक एक बढ़ा देना तो 40 आ जाएगा आएगा या नहीं अगर वो आपसे विसम पूछता है अगर वो आपसे ओड पूछता है तो सम वाले को बिल्कुल छोड़ देना अगर सम वाले को बिल्कुल छोड़ दोगे तो विसम में एक बढ़ाओगे पांच आएगा और इसमें एक बढ़ाओगे तो दो आएगा तो क्या इसकी गुणा हो तो वो 50 के बराबर आजाएगी हाँ यहाँ आपसे प्राइम नंबर भी पूछे जा सकते हैं एभाज्य गुननखंड की संख्या भी पूछी जा सकती है तो अगर आप इस फॉर्मेट में expression को लिख देते हैं तो सारी गहतों को जोड़ देना यही एभाज्य गुननखंडों की संख्या आजाएगी तो आपने कहा जी चार और चार आठ और एक नो जो है वो एभाज्य गुननखंडों की संख्या आजाएगी यह बात समझ में आ गई तो वो आपसे चार question पोस सकता है वो चारो question बचे आप लोगों के सामने मैंने करा दिये हैं ठीक है तोटल पूछे तो सम की गहत में एक एक की विरत दी सम पूछे तो सम की गहत में कोई विरत दी नहीं बाकी सम की गहतों में एक एक की विरत दी विसम पूछे तो सम को बिल्कुल छोड़ देना है सब की घहत में 21 विरत्धी और अगर प्राइम नंबर पूछे तो सब की घहतों को जोड़ देना है अब आपके दिमाग में एक और चीज आईए आपके दिमाग में एक और चीज आएगी आगे बढ़ते हैं मेरे दोस्त, अगले कुश्चन की तरफ चलते हैं, अगला कुश्चन क्या कहता है, भाई सब डिविजिबिल्टी रूल का कुश्चन ये पूछा गया है, 28 जनवरी 2019 में, 4 साल पुराना 5 साल पुराना कुश्चन है, फटा फट बताईए क्या होगा इस कु इसका जवाब दीजिए, क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब, देखिए, एक 5 अंको की संख्या दी हुई है, 247x8, ठीक है, ये 44 से विभाजित होती है, 44 से विभाजित होने का नियम क्या कोई मुझे बताएगा, आप कहोगे जी बच्चा बच्चा इस बात को जानता है, कि जो संख्या 11 और 4 से डिवाइड होगी, वो 44 से जरूर हो, अच्छा 4 का डिविजिबिल्टी रूल क्या कहता है, आप कहेंगे जी बाद के दो अंक विभाजित होगा, बिल्कुल होगा, अगर मैं 3 रखता हूँ तो 38 चार से विभाजित होगा, नहीं होगा, अगर मैं 4 रखता हूँ तो 48 चार से विभाजित होगा, बिल्कुल होगा, यानि तो 1 X की संख्या 2 आ सकती है, 1 X की संख्या 4 आ सकती है, अब मुझे 11 का डिविजि था उनको जोड़ लो, चार और दो छे, अगर इनका डिफरेंस या तो 0 आ जाए, या 11 का कोई multiple आ जाए, तो आपकी वो संख्या फिर 11 से डिवाइड होगी, तो आतो गया 11 का multiple, यानि 2 रखने से ये 11 का multiple आ रहा है, तो इस कुश्चन का जवाब भी 2 ही हो जाएगा, इस कुश तो बिटा इनका अंतर जो है वो 11 आता है जो की 11 से डिविजिवल है अगर कोई संख्या 11 और 4 दोनों से डिवाइड होती है तो वो संख्या 44 से भी डिवाइड होगी यानि X की जगा दो रखने से बिटा काम बन जाएगा ठीक है भाईया बहुत बढ़िया नेक्स्ट कुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् इन में से कौन सी संख्या 9 और 11 दोनों से विभज्य है बेटा 9 का रूल क्या होता है अंको का योग 9 से कटना चाहिए अंको का योग जो है वो 9 से कटना चाहिए आप देखिए 9 और 8 17 और 11 9 से कट रहा है 9 और 8 17 और 11 8 9 से कट रहा है 1 और 12 8 2 10 9 से नहीं कटता 8 7 15 और 11 9 से नहीं कटता ठीक है भाई अब इन दोनों में ये देख लो 11 से कौन सा कटता है 11 का रूल एक एक छोड़ के जोड़िए 1 एक और 9 10 हो जाएंगे जिनको छोड़ा है उनको जोड़िए क्या डिफरेंस 0 आया 9 आया जिनको छोड़ा था उनको जोड़ा तो 9 आया क्या डिफरेंस 0 आया बिलकुल आया तो यहीं वो संख्या होगी जो 9 और 11 दोनों से कट रही होगी तो एक आसान सा कुश्चन आप लोगों के सामने था मेरे दोस्त इस कुश्चन का जवाब फटा फट दे दो बिना किस देरी के क्या होगा इस कुश्चन का बिलकुल सही जवाब आप लोगों को एक संख्या दी हुई है आप लोगों से कहा है 985 आगे क्या है X 37 अठेतर और आगे दिया हुआ है Y आप से कहा है संख्या 72 से विभज्य है क्या कोई ऐसा किलास में योद्धा है जो ये ना जानता ह कि 22 से डिविजिविल्टी रूल क्या कहता है तो आप कहिंगे जी बच्चा भी इस बात को जानता है कि अगर कोई संख्या 9 और 8 दोनों से डिवाइड होगी तो वो संख्या 72 से जरूर डिवाइड होगी अच्छा 8 का डिविजिविल्टी रूल थोड़ा सा मुझे समझाई तो आप कहिंगे जी पूरी संख्या को देखने की आवशकता नहीं है आप बाद के 3 अंक केवल 8 से डिवाइड कर दो आपने 8 से डिवाइड कि 8 नाम 72 कितना बचेगा 6 बचेगा यह तो बचेगा 6 के आगे क्या लगा दूं कि 8 से डिवाइड हो जाए तो आप कहिंगे 4 लगा दूं कि 8 से डिवाइड हो जाए तो आप कहिंगे 6 के आगे 4 लगाने से ही बात बनेगी तो भाई की वैल्यू तो चारा चुकी है ठीक है भाई की वैल्यू चारा चुकी है अब 9 का डिविजिबिल्टी रूल क्या कहता है कहिंगे बड़ा आसान है अंकों का योग दे 41 में क्या जोड़ दूं की ये 9 से डिवाइड हो जाए तो आप कहिंगे जी आसान सा 4 जोड़ दो ना 4 जोड़ दो ना 4 जोड़ोगे तो 45 नो से डिवाइड हो जाएगा यानि X की वैल्यू भी 4 है और Y की वैल्यू भी 4 है बचा यहां पुट करो 4 चौक 16 और Y की वैल्यू चार चार तिया बार है दोनों का डिफ्रेंस कितना आएगा तो आप कहेंगे चार आएगा option number B इस question का बिलकुल सही जवाब हो जाएगा ठीक है option number B क्या होगा मेरे दोस्त इस question का बिलकुल सही जवाब हो जाएगा तो ये divisibility rule पहले मैंने आप लोगों को किसकी बताई divisibility rule में पहले मैंने आपको 44 का नियम बताया 11 और 4 का नियम दूसरा question मैंने आपको 9 और 11 का नियम बताया तीसरा question मैंने 9 और 8 का नियम दोस्त आप लोगों को बताया है ना भाई बहुत बड़िया बहुत शांदर नेक्स्ट कुश्चन आपके सामने है भाई ग्यारा तेहरा और साथ बड़ा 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 दो भाई इस कुश्चन को ग्यारे का नियम बताओ बहुत तेजी से मुझे ग्यारे का नियम बताओ एक बार 11 का नियम बताएंगे क्या होगा इसका तो आप कहेंगे जी जोडो ना एक एक छोड़ के 6 और 4, 10, 10 और 1, 11 6, 2, 8, 8, 8, 3, 11 11 और 11 का डिफरेंस 0 आएगा 11 से डिवाइड होगा 6 और 4, 10, 10 और 2, 12 6, 2, 8, 4, 12, 11 से डिवाइड होगा 6 और 4, 10, 10 और 3, 13 6, 2, 8, 5, 13, 11 से डिवाइड होगा 6 और 4, 10, 10 और 4, 14 6 और 6, 12, 12, 14, 11 से डिवाइड होगा भाई साब सारे ही 11 से डिवाइड हो रहे हैं अच्छे एक बात और बता दू एक बात बहुत छोटी सी बता दू अगर कभी भी 7, 11, 13 का डिविजिविल्टी रूल आप लोगों से पूछा जाए तो आप कहना अगर कोई संख्या ABC, ABC के फॉर्मेट में लिखी है तो वो संख्या हमेशा 7, 11, 13 से डिवाइड होगी अब ये ABC, ABC क्या आगया भाई साब अगर कहीं 243, 243 लिखा हुआ है तो ये 3 से डिवाइड होगा अगर कहीं 113, 113 लिखा हुआ है तो ये 3 से डिवाइड होगा अगर 520, 520 लिखा हुआ है तो ये 3 से डिवाइड होगा अगर 489, 489 लिखा हुआ है तो ये 3 से डिवाइड होगा यानि सुरू के 3 अंक जो है अगले तीन अंको जैसे हैं तो वो हमेशा इन तीनों से डिवाइड होता है 7, 11, 13 से डिवाइड होता है तो देखो न 624, 613 नई डिवाइड होगा 624, 624 तीनों से डिवाइड होगा option number B इस question का बिलकुल सही जवाब हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट question आप लोगों के सामने है ये question आप लोगों से assistant radio operator में पूछा था फरवरी 2024 में shift 1 में ही question पूछा गया है बड़ यासा question है थोड़ा सा देख लो क्या कहना चाहरा है भाई question हाँ थोड़े high level के question करा हूँ बड़ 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 बताईए क्या होगा इस question का बिलकुल सही जवाब देखिए एक से 61 तक की तीन से विभज्य संख्याओं को घटे हुए किरम में व्यवस्थित किया जाए तो उपर से कौन सी संख्या सात्मे नंबर पर और सत्रमे स्थान पर आएगी सात्मे नंबर पर कौन सी आएगी सात्मे नंबर पर कौन सी आएगी और सत्रमे नंबर पर कौन सी आएगी ये पूछना चाहा रहा है पहले संख्याओं को बनाओ तो बिटा अगर मैं बात करूँ तो सत्रा और अठारे को हुए exam में धो हर shift में एक question अपी का पूछा गया है Ap मतलब arithmetic progression arithmetic progression मतलब समांतर स्रेणी का एक question समांतर स्रेणी का भी हम इसमें ही पढ़ रहे होंगे ध्यान से सुनिए एक से एक सरत्य तक लेनी है तीन से विभाजय संख्या को गटते हुए किरम में क्या पहली संख्या 60 होगी दूसरी संख्या 57 होगी तीसरी संख्या 54 होगी चौती संख्या 51 होगी और ऐसे ही होते होते पहली संख्या इधर 3 हो जाएगी भाई एक से लेके लिखनी है 61 तक की 3 से विभज्य संख्याओं को घड़ते हुए किरम में यानि पहले सबसे बड़ी, फिर उससे चोटी, फिर उससे चोटी, फिर सबसे चोटी, अब आप मुझे ये बताईए ध्यान से, उसने कौन-कौन सी संख्या पूछी है, सात्मी और सत्रमे नंबर की संख्या पूछी है, बेटा एक फॉर्मूला याद रखिए, TN का, वैसे त A क्या होता है, A होता है फिर्थम पद, कभी भी गलत नहीं देगा, ये कभी भी कन्फ्यूज नहीं होंगे, अगर ये फॉर्मूला आप लोगों को याद है तो, N क्या होता है, पदों की संख्या, और D क्या होता है, सारवंतर होता है, अब मेरी बात को थोड़ा सा, एक अंतर समान हो, जब भी कोई स्रेणी ऐसी दी गई हो, जिनके बीच का अंतर समान हो, तो ऐसी स्रेणी को हम लोग जो है समानतर स्रेणी कहते हैं, समानतर स्रेणी में एक फॉर्मूला आता है, TN is equal to A plus N minus 1 into D, A क्या होता है, पिर्थम पद होता है, N जो होता है, वो पदों की संख्या होती है, ठीक है, D क्या होता है, इनके बीच का अंतर होता है, अब आप मुझे ये बताइए, आपको कौन से नंबर का पद लिकाना है, आपको साथ में नंबर का पद निकालना है, यानि N की वेल्यू साथ दी हुई है, पहला पद कौन सा है, तो साथ है, N की वेल्य एक, साथ माइनस एक, और डी, सारवांतर कैसे निकालते हैं, दूसरे में से पहला पद घटा दो, दूसरे में से पहला पद घटा होगे, तो माइनस का तीन आएगा, भाई, सत्तामन में से साथ घटा होगे, माइनस का तीन आएगा, आपने कहा, जी साथ, साथ में से एक गया, 6-6 की गुणा 3 में करोगे तो माइनस 18 आएगा और 60 में से 18 जाएगे तो बच्चा आप लोग बता पाओगे 42 आएगा ऐसे ही आप लोगों को सत्रमे नंबर का पद निकालना है तो यहाँ T 17 लिख दीजिए फॉर्मूला यही वाला पहला पद कोन सा है 60 है सत्रमे नंबर का निकालना है तो N की वैल्यू सत्रा है D क्या है सारवंतर कितना है दोनों का अंतर है तो आप कहेंगे 17 में से एक गया 16 16 की गुड़ा 3 में होगी तो 48 आएगा और 60 में से 48 जाएगा तो 12 आएगा तो आंसर क्या आजाएगा 42 और 12 आजाएगा ठीक है जब भी दो पदों के बीच का अंतर समान है ऐसी स्रेणी को समानतर स्रेणी कहा जाता है 17-18 दोनों तारिक में आप लोगों से 17-18 दोनों तारिक में आप लोगों से मेरे दोस्त AP का एक कुश्चन पूछा गया था ठीक है भाई चलिए बहुत शानदार आगे बढ़ते हैं अगले कुश्चन की तरफ अब इसे मुझे बताईए सेसफल पिरमेका भाई साब इसी 17 फरवरी को पूछा गया कुश्चन आप लोगों के सामने हैं जल्दे से मुझे इसका अंसर दे दीजिए क्या होगा इस कुश्चन का बिल्कुल सही जवाब कुश्चन नहीं कहा है कि एक संख्या को 119 से विभाजित करने पर 19 सेस बसता है भाईया किस से 119 से विभाजित करने पर क्या सेस बसता है तो आप कहेंगे 19 सेस बसता है यदि इसे 17 से विभाजित किया जाए तो क्या सेस बचेगा बचे जो भी सेस फल बसता है उसी को हम लोग संख्या मान लेते हैं अगर मैं इस 19 को 17 से डिवाइड कर दूँ तो क्या सेस बचेगा तो आप कहेंगे 17 एकम 17 दो सेस बचेगा आसान और सुसील सा कुश्चन था option number D इस question का जवाब हो जाए ठीक है बहुत बड़ी है पहले पद को A क्यू लेते हैं भाई मतले पहले पद को A पहले पद को T ले ले कोई दिक्कत नहीं है सुरुआत में आता है A इसलिए लेते हैं भाई बटा बट इस question का जवाब दे दो क्या होगा इस question का बिलकुल सही ज question ने क्या कहा है भाई साब जब एक पूर्णांक N को 8 से विभाजित किया जाता है N को किस से विभाजित किया जाता है 8 से तो सेसफल तीन बचता है तो बेटा सेसफल को ही संख्या ले लूँ क्या N की वैल्यू ही तीन हो जाएगी तो आप कहेंगे जी बिल्कुल हो जाएगी यदि 6N-1 N की वैल्यू को क्या लिया है 3 लिया है माइनस 1 यानि वो 17 की बात कर रहा है 17 को 8 से विवाजित किया जाए तो क्या सेस बचेगा तो आप कहेंगे जी ऐसे सवाल भी आते हैं भाई साब पूछे गए है अंसर क्या हो जाएगा एक इस कुश्चन का सती बिल्कुल सही जबाब हो जाएगा नेक्स्ट ये असिस्टेंट ओपरेटर में आप लोगों से पूछा था 7 फरवरी 2024 एक महिना मात्र इस कुश्चन को आए हुए हुआ है कैसा है यूपी पुलिस का रुजहान कैसे है यूपी पुलिस एक्जामिनर का रुजहान एक बार देख लो भाई सब अभी फिलाल में ये रुजहान बना हुआ है होता है यानि कौनसी ऐसी एन की वेल्यू है जो सबसे बड़ा सेस्फल देगी तो जब 5 से विभाजित करूँगा तो 0 सेस्फल आएगा क्योंकि पीछे 0 है पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा 9 से डिवाइड करता हूँ 5 और 1, 6, 3, 9, 8, 17, 18 पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा ये भी सेस्फल नहीं देगा 6 से डिवाइड करता हूँ 2 से तो डिवाइड हो जाएगा अगर ये 9 से डिवाइड हो रहा है तो ये 3 से भी डिवाइड होगा तो ये 6 से भी पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा आठ ही ऐसी संख्या होगी जो सेस्फल अलग देगी है ठीक है भाई तो ये कुश्चन बड़ा आसान सा कुश्चन था आप लोग आसानी से इस कुश्चन को बना के ले जाएंगे कुश्चन नमबर 22 आप लोगों के सामने है वटवट बता दीजिए भाई केवल एक मिनट हम लोगों के पास है इस कुश्चन को करने के बाद इस कुश्चन का जवाब आप लोग हॉमवर्क में देंगे आज की क्लास को यहीं विराम देते हैं आज की क्लास को यहीं खतम करते हैं अब अगली क्लास जो है आप लोगों का फैवरेट सब्जेक्ट फैवरेट टीचर के द्वारा होने वाली है नवीन सर इस क्लास को लेने वाले है तो अगली क्लास से जरूर जुडिएगा वैसे तो कहने की आवशिक्ता नहीं है आप बढ़ चड़के जुड़ेंगे ही लेकि अंदार तरीके से खतम कर रहे होंगे और यकीन मानिए जब 30-35 क्लास के बाद आप क्योई क्रिविजन कर चुके होंगे तो उसके बाद प्रेक्टिस सेट करने में अलग ही मजाएगा ठीक है लगातार जुड़े रहिएगा बस ये सोचिएगा पेशेंस आप लोगों को दो आप धन्नाव